हाँ दोस्तों एक दिन अचानक हमको पता चलता है कि ओम प्रकाश मिश्रा असल में भारत का एक अंडरकावर एजेंट है और इसने एक बहुत ही कोवर्ट मिशन को सिंगल हेंडिडली प्लैन किया उसको एक्जेक्यूट किया और उसको अकम्प्लिश भी किया इसका ही बेस्ति कर दी उसके परधान मंत्री की बेस्ति कर दी इन सब के सर जुका दी है नमश्कार जैमा भारती दोस्तों अभी में आपको जो कहानी सुनाने जा रहा हूं उसको आप ये सोचके सुनिएगा कि यह किसी फिल्म की कहानी है हॉलिवुड की जो बिग बजट फिल्म होती है एकदम टॉप नॉच प्रोड़क्शन कॉलिटी वाली उस लेवल की कहानी है और ट्रू कहानी है नॉन फिक्शन है फिक्शनल कहानी नहीं है लेकिन कहानी है भारत की भारत के पूरवी उत्तरप्रदेश की याने के पूरवा लेकिन बागी दुनिया को नहीं लगता पर बागी दुनिया को क्या लगता है क्या नहीं लगता उससे इसको घंटा फरक नहीं पड़ता और ये अपना एक गाना कंपोज करके बनाके गाके record करके YouTube पे अपने चैनल पे release कर देता है rap song गाने के बोल थे बोलना अंटी आओं क्या घंटी में बजाओं क्या और ये गाना वाईसा viral हो जाता है दबा के viral हो जाता है रातों रात इसलिए viral नहीं होता कि गाना बहुत ज्यादा अच्छा था बलकि इसलिए viral होता है कि बहुत ज्यादा बुरा था अलब क्रिंजवर्दी गाना था इतना बुरा कि अच्छा लगन लगे उस category में आता था इसके उपर दबा के memes बनने लगते हैं बहुत मीमस बनते हैं इसके उपर झमारे देश के जितने ही बड़े roasters है इसको दबा के roast करते हैं और इसके उपर controversy भी होती है हमारे देश के जो liberals हैं वह कहते हैं कि गाने की जो lyrics हैं वह misogynistic हैं वह sexist हैं और रिपोर्ट करके YouTube पट एक बार चीज तो सोशल मीडिया के ऊपर वाइरल हो गई, वह डिलीट कैसे की जा सकती है, वह तो बस घूपैमिन के ऊपर गाने डालता रहता है, अपने व्लॉक्स डालता रहता है, और लğ들े सबुल दिया कि पक्भी किση को भाइर की लड़ाहि के लड़ाहि में कूद प पता चलता है कि होम प्रकाश मिश्रा एक क्रिंज वर्दी रैपर वो तो असल वे आर और डे डबलू का एक बहुत बड़ा अंडरकवर एजेंट है बहुत बड़ा एजेंट मामूली एजेंट नहीं ऐसा एजेंट जिसने सिंगल हैंडिटली न्यूजिलेंड टूर आफ पाक पाकिस्तान के मीडिया ने जैसा कि हमें आशा दी की होगा भारत के ओपर अरूप लगाना शुरू कर दिया कि इसा भारत का किया दरा है भारत ने करवाया है पहले पाकिस्तान के ग्राय मंत्री ने कह दिया जो इंटीर मिनिस्टर उनका शेख चिल्ली रशीद हर चैनल पे जाके उसने का कि भारत का किया दरा है उसके बाद पाकिस्तान के दूसरे मंत्री हैं जो उनका तो कोई भी बैट के ये साजिश रची उन्होंने बोला ववाज चौधरी ने कि भाई भारत से इमेल्स भेजी गई महाराष्ट से अलग-अलग इमेल आइडी से मेल्स भेजी गई न्यूजलेंड के प्लेयर्स को और उनकी पत्नियों को भी इनकी स्पाउज़ को भी थ्रेट्स भेजी गई इमेल्स के जरिए यह अलग-अलग इमेल एडीस उन्हों चारपांच इमेल एडीस बताए उन्होंने का और यह बेजी गई जिसके मोबाइल फोन से जिसकी डिवाइस से उस आदमी का नाम है ओम प्रकाश मिश्रा अब यह जो एक मीम के सब्जेक्ट है हमारे देश में जिनका सब मजाक बढ़ाते हैं मैं उनको जज़ नहीं कर रहा हूं मैं कुछ नहीं जो रियल सिचुएशन है मैं वह बता रहा हूं मैं आइडी डूंट मिन टॉफेंड इम वह जो भी कर रहा है अपनी जेका सईयार अच्छा लोग कहते हैं यह एजेंट है भारत का उंपरकाई मिश्रा फोटो दिखा के कहते हैं और इस साजिस रची हैं के लिए सिंगल-हेंडिड लोग क्या कह रहे हैं कि जेम्स बॉंड का जेसन बॉन का यह साक्षात अवतार है लब उनका जीता जाकता रूप है लड़का उंपर पाकिस्तान बाइच चॉद्री चौधरी के अनुसार हमारे ओम प्रकाई मिश्रा ने वाहीस आप इनको आएजैस को मात दे दी इनकी इंटेलिजस इजिस को इनके अनुसार दुनिया की नंबर-वन एजेंसी है उसको हमारे ओम प्रकाई मिश्रा ने शिंगल-हेंडिल ली ह कोई कि फवाज चोदरी पाकिस्तान का इंफॉर्मेशन निस्ट्री कह रहा है मैं नहीं कह रहा हूँ उसने प्लैन रचा और इनको भनक भी नहीं लगी इतनी तो इनकी एफेक्टिव एजनसी है नंबर वन एजनसी कि यार यह पाकिस्तान फिर कहता है कि इससे दुनिया सीरिस जैसे लोग हो गए या जो केनेडा में बैठे हैं कुछ लोग तहईर गो रघ्र गोरा जैसे लोग हो गए रॉफ क्या स्वाध रह見ते हैं उनकी मे रॉफ क्लास रहें चाइपी वो कारण हो सकता है कि यह सीरीज गैंसल हुई है उनका क्या मतलब है इस का रॉफ क्लासर का इस बात से इनके जो आईएसाई चीफ है उसने जाके अफगनेश्तान में तालिबान के साथ चाइपी फोटो खिचवाई कैसी तो एजनसी है कि अपने आईएसाई चीफ क महनले आएएफ trabajar गया बाता उसमें युके से अमेरिका से भारत देश की साहता करता है और दूसरे भारत चल रहा है इसे पाकिस्तान को इसको चाहता नहीं कर सकता इन लोगों को इतनी सी बात समझ में नहारी कि यह कह रहे है न्यूजलेंड यह है और उसके वाद इंग्लेंड ने कर दिया इनको और ज्यादा मिडचे लग गए इंग्लेंड को कह रहे हैं अप उनको रेसिसम का रोप लगा रहे हैं कि भाई हमें धोका दे दिया बैक दूसरे देशों में जाके दुनिया से पैसा मांग रहे है तालिबान के लिए मतलब इस वर्किंग ऐस फंड्रेजर एस एन एजेंट अफ तालिबान यह लोगों को बात समझ में नहीं तुम्हारा परदान बंतरी यह बात दुनिया को दिखनी रही किया दुनिया अंदी है और यह वे Sorry यह लिबर्ल मीडिया की बिस्धी टाइम हो गया है यह खुल के बोल कि नहीं रहा है नूजवे लेंड की प्रिए मिनिंस्टर कुंद कर रहा है तुम्हारा जो टालिबान को सबा م facilitating पकिस्टान होता है प 11 एश चीफ दूसरा सबसे कि अर्मेटा पर पिर आईसाई चीफ दूसरा सबसे पारफुल होता है पिर किसी और का नंबर आता है वह आदमी चाहे पी रहा है फोटो की चुपा रहा है फोटो आप्स कर रहा है उनके साथ तालिबान के साथ जिनको तुम्हारा जो विदेश मंत्री है फॉरन मिनिस्टर है वो कह रहा है कि टीटीप का माफ कर देंगे सारे अपराद सारे जुर्म आफ़ कर देंगे बस वो कुछ कंडिशन सुल्फिल कर लें ओ दिखा दें कि वह नशनलिस्टी है पाकिस्ताप्स यह करना छोड़ द देंगे तुम्हारा विदेश मिनिस्टर खेह रहा है जिसकी एक्टुछी यह न और चाही थे यहां सीक्यरटी का इशु नहीं था, उनको ही पता है। तुम्हारा इमेज का इशु है, रेपिटेशन का इशु है, भई मैं मारो गॉलि, इंडुम सल्मान को, मैं इंडियन पाकि cowboy, मैं पाकिस्तानी की तरह बात कर रहा हूँ, अगर मैं एक पाकिस्तानी हूं मैं common sense से सूचूँगा कि मेरी सरकार officially हमारे मंतरी हमारे लोग पाकिस्तानी की problem यह कि तालीबान को support कर रहे हैं वो तालीबान जिसने तुम्हारे 1000 फौजीों को मारा तुम कहते हो मैं नहीं कहते हो हजारों फौजीों को मारा तुम्हारे तुम्हारे हजारों सिविलियंस को मारा तुम कुछ खुद कहते हो कि साथ हजार के आसपस सिविलियंस और बीस हजार के आसपस फौजी मरें दस सालों में तुम कहते हो हमने जंग लड़ी है हमने इतनी कुर्बानी दी है आतंगवाद के लाव में जंग लड़ी है तुम ही कहते हो नहीं मैं तो नहीं कहता पाकिस्तानी की तरह बात कर रहा हूं इस समय में तुम कहते हैं एक लाग के आसपास लोग मार दिये बाई तालिबान और टीटीपी ने और तुम हम इनके लिए फंड रहे तुम्हारा होना चीह है तुम्हारे बिरादर मुन बोगा इनसे को cricket टीम बना ले चीनसे को cricket बना ले आपसे बना के एक ICC को टक्कर की association घड़ी कर दो खत्म कर दो खाजो ICC को कर लो है इमत है दम कर लो यह क्यों नहीं करता है पकिस्तान के कर लो प्रकिस्तान जो है वो तो मुसलिम उम भारत कर सकता है कि आओगा तुम ही नियुजलेंड के टूर को पाकिस्तान से चेंसल करवाना यह पूरा उम्परकाश हमशन ने प्लैन किया एक्जेक्जीट किया सब्सक्राइब प्राइम मिनिस्टर तालीबान को सपोर्ट कर रहा है जिसको तुम खुद आतंकी कहते हैं तुमने दस साल फिर लड़ाई किसके खिलाफ लड़ी थी अगर तुम इनके लिए पैसे खटे कर रहे हो तो इनको माफ करने की बाते कर रहे हो किसके खिलाफ लड़ाई लड़ी थी यार पर तुम्हारी जो सिक्रिटी फोर्स है तुम्हारी जो पुलिस है उसको कैसे हड़का रहा है कि अब तालीमान आएंगे यह ओगा वह तुम्हें नहीं छोड़ेंगे यह करो वह बच्ची अब वो लोग दिखता नहीं कि वैस्ट को यह निजलेंड को दिखता नहीं यह थ्रेट निजलेंड के लिए क्या पता हो यह लेकर ओम परकाश मिशराज इतनी रिसर्च नहीं कर सकते तुम के एक नाव यह कोई बंदा जो नाम हम यूज कर रहे हैं वाला ब्लेम डालने के लिए व हवाल हैं यहां पर मैं यह assignment अगर किसी अपने graduation के स्टूडंट ऊब जो बी पड़ रहा हो अंड़ग्राड स्टूडंट को दूना मैं किसी स्टूडंट को तो वह इतनी रिसर्च कर लेगा कि जिसके ओपर हम ब्लेम डाल रहे हैं जो हम identity चुन रहे हैं जिसकी photo use कर रहे हैं मैं बना दूगा, मैं इमेल्स भेज़ दूगा और मैं अपनी डिवाइज डिसकावर भी नहीं होने दूगा, कह रहे हों प्रकाश मिश्रा, लोकेशन बता रहे हों महाराश यार, अजर भी नहीं होने दूगा,